तो कहानी आज की जो हम लोग देखेंगे वो बहुत ही सिंपल सी है, लेकिन थोड़ा सा बैक जाएंगे। बैक कहाँ? Delhi Sultanate में जाएंगे। Delhi Sultanate में। तो Delhi Sultanate जब हम लोग पढ़ रहे थे तो उस वक्त ही हमने देखा था कि इसी Delhi Sultanate से टूटकर क्या ब्रेक ब्रेकअप, इसी Delhi Sultanate का ब्रेकअप हुआ और हमने क्या देखा, एक विजयनगर किंगडम और दूसरा बहमनी सल्तनत, ये हमने देखा। ठीक, तो ये दो तो बिग अंपायर थे जो Delhi Sultanate से अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लिया था। क्या थे? बहुत बिग अंपायर थे जो Delhi Sultanate से खुद को इंडिपेंडेंट कर लिया था। इनके बारे में हमने सब देखा, इसके सारे इंपॉर्टेंट राजा, कैसे बहमनी और विजयनगर के बीच में इंपॉर्टेंट कॉन्फ्लिक्ट्स हुए, और कॉन्फ्लिक्ट्स का मेन रीजन जो था वो क्या था, कृष्णा तुंगभद्रा डोआब यानी कि रायचूर डोआब का हिस्सा, जो एक बहुत ही फर्टाइल लैंड था। और पंद्रह फिफ्टीन सिक्सटी फाइव यानी तलाई कोटा के युद्ध में जाकर पूरी तरह से विजयनगर अंपायर भी खत्म हुआ और बहमनी तो बहुत पहले ही टूट चुका था, लेकिन उसके टूटे हुए हिस्से, बहमनी के टूटे हुए हिस्से कितने, पांच पार्ट्स में टूटा था, गोलकोंडा, बेरार, अहमदनगर, बीजापुर, बीदर, और ये पांच पार्ट किसमें, तीन पार्ट में कन्वर्ट हो गए थे, दो ने कब्जा कर लिया था दो पर, जिसको हमने पूरी पिछली क्लास में देखा। अब यहां तक तो कहानी ठीक है, लेकिन फिर थोड़ा सा और समझते हैं Delhi Sultanate को कि जब Delhi Sultanate का ब्रेकअप हुआ तो ऐसा तो है नहीं कि सिर्फ साउथ इंडिया का ये विजयनगर अंपायर और डेक्कन पार्ट का, डेक्कन इंडिया का बहमनी सल्तनत ही अलग हुए होंगे, और भी अगर कोई गवर्नर या राजा जब देखा होगा कि Delhi Sultanate यानी कि सेंट्रल, यानी कि सेंट्रल पावर, सेंट्रल पावर यानी कि सुल्तान, जब सुल्तान वीक हो रहा है, और कौन था, मोहम्मद बिन तुगलक वीक हुआ था, क्यों? क्योंकि उसकी नीतियां खराब थी, या उसकी नीतियां खराब ना कह के यूं कह लीजिए कि बहुत ज्यादा थ्योरेटिकल थी, प्रैक्टिकल बिल्कुल नहीं थी।
उसकी वजह से जब दिल्ली सल्तनत का सेंट्रल पावर वीक हुआ तो हमने देखा कि विजयनगर अंपायर और बहमनी किंगडम तो दो बड़े बड़े अंपायर थे जो टूटकर अलग हुए, इनके बारे में हमने देखा और उसको हमने टॉपिक में पढ़ा growth of the provincial empires या किंगडम। उस पार्ट में हमने देखा एक विजयनगर और एक बहमनी। बट ऐसा तो है नहीं कि जब सेंट्रल पावर वीक हुआ तो बाकी अगर किसी को इंडिपेंडेंट होने का मौका मिलेगा तो क्या वो इंडिपेंडेंट नहीं होगा? वो भी अपने आप को क्या करेगा, इंडिपेंडेंट होना चाहेगा। क्योंकि हमने जब दिल्ली सल्तनत में अलाउद्दीन खिलजी को पढ़ा था, अलाउद्दीन खिलजी, तो ये अलाउद्दीन खिलजी ही तो सबसे बड़ा साम्राज्य डेवलप कर चुका था। इसने देवगिरी साउथ इंडिया से लेकर आ, क्या कहते हैं गुजरात और बंगाल पूरे हिस्से पर कंट्रोल कर चुका था ना अलाउद्दीन खिलजी। और अलाउद्दीन खिलजी के बाद जब तुगलक डायनेस्टी आई और मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर क्या हुआ, इकोनॉमिकली वीक हो गया अंपायर। और इकोनॉमिकली वीक होने के बाद क्या हो गया, ब्रेकअप हुआ। किसके टाइम पर, तुगलक डायनेस्टी के टाइम पर। और हमने ये देखा कि फिरोज शाह तुगलक डायनेस्टी को एक्सपेंड करने के बदले उसका पूरा दारोमदार कहाँ था कि जो बच, बचा हुआ है उसको संभाले रखा जाए। तो इससे ये मीनिंग निकल के आती है कि फिरोज शाह तुगलक ने और भी अगर कोई अलग होना चाहा, या तो उससे पहले या उसके बाद, तो भी उसने कोई खास उस पर ध्यान नहीं दिया। जो मेन सेंटर है दिल्ली के आसपास का एरिया, उसको उसने बचाए रखने की पूरी कोशिश की। तो इससे क्या हुआ कि दिल्ली सल्तनत के ब्रेकअप से, दिल्ली सल्तनत के ब्रेकअप से ये दो बड़े एम्पायर तो बने, लेकिन इसी दिल्ली सल्तनत से बंगाल भी अपने आप को अलग कर लेता है, क्या गुजरात भी अपने आप को अलग कर लेता है, साथ में मालवा, मेवाड़, ये सब जितने भी होते हैं, कौन, मेवाड़, मालवा, ये जितने भी हैं, ये सब के सब अपने आप को क्या करते हैं, दिल्ली सल्तनत से अलग करके इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। और साथ में कश्मीर भी, इसकी भी History है, इसको भी देखेंगे कश्मीर की क्या History है। तो ये सारे के सारे क्या करते हैं, खास करके ये चारों, ये चारों भी अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लेते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि इन चारों की History इतनी लंबी नहीं है। क्यों? क्योंकि जैसे ही दिल्ली सल्तनत में, अब दिल्ली सल्तनत क्या होती है, मुगल सल्तनत आती है, और मुगल सल्तनत के आते ही क्या होता है कि इन सबको मुगल सल्तनत के राजा या जो सुल्तान होते हैं वो इनको जीत लेते हैं।
ठीक है, मुगल सल्तनत इनको, तो ये इतने बड़े नहीं हो पाते हैं। ये एम्पायर इंडिपेंडेंट तो हुए, लेकिन इनमें क्या कहानी है कि इनकी कहानी ऐसी है कि इनकी टेरिटोरियल एक्सपेंशन विजयनगर अंपायर या बहमनी अंपायर के बराबर तो नहीं होता, लेकिन अच्छा खासा टेरिटोरियल एक्सपेंशन होता है। तभी तो आप देखोगे कि आ, ये सब जब अलग हो चुके हैं विजयनगर के अंपायर, और बाद में ये टूट चुका है विजयनगर, बहमनी के भी टूट चुका है, और अहमदनगर, बेरार, गोलकोंडा, बिदर ये बना हुआ है, साथ में बंगाल, गुजरात, मेवाड़, मालवा, ये सब बने हुए हैं। अब जब आप मुगल अंपायर पढ़ोगे ना तो पता चलेगा कि मुगल अंपायर ने बंगाल को जीता, पता चलेगा कि अकबर ने गुजरात को जीता। तो भाई ये सब आखिर क्यों जीत रहे हैं? अगर ये अलग नहीं हुए होते तो फिर मुगल बादशाह को इनको जीतकर फिर से मुगल अंपायर में मिलाने की जरूरत क्या पड़ती सेंट्रल पावर में? अगर ये दिल्ली सल्तनत के हिस्से रहे होते तो फिर इनको जीतने की जरूरत ही नहीं थी। भाई दिल्ली पर जब वो आया बाबर, तो उसने दिल्ली जीता तो दिल्ली सल्तनत पूरी उसकी हो जानी चाहिए ना, तो फिर बार बार उसको बंगाल, गुजरात और मेवाड़ से युद्ध क्यों करना पड़ा? बाकी के राजाओं को अकबर हुआ, अकबर के पास सबसे अधिक एक्सपेंशन हुआ अकबर के टाइम पर, शाहजहां के टाइम पर हुआ, तो आखिर इन सबों को क्यों जीतने पड़े ये सब साम्राज्य? क्यों? क्योंकि ये सब अपने आप को अलग कर चुके थे दिल्ली सल्तनत के टाइम से ही। और इसका नतीजा ये हुआ कि जब फिर दोबारा अब नई जब पावर आएगी दिल्ली में, सेंट्रल पावर जो मुगल अंपायर की पावर आती है, वो उनका वॉर या कॉन्फ्लिक्ट या बैटल फिर इन सबों से होगा और फिर से उसको जीतेंगे और उसको दिल्ली सल्तनत में यानी कि मुगल अंपायर में इनका एसिमिलेशन हो जाएगा। तो कहानी का मतलब है कि अगर आपको आगे पढ़ना है कि भाई मुगल अंपायर वालों ने क्यों इनको जीता, वो कहाँ से वो राजा आ गया, कहाँ से वो क्या आ गई सल्तनत आ गई, कहाँ से वो अपने आप को अलग कर लिया, तो पहले थोड़ी History उनके बारे में जानेंगे तभी तो वहां मुगल के टाइम पर पढ़ पाएंगे, रिलेट कर पाएंगे। तो आज हम लोग जो पढ़ेंगे वो ये पढ़ेंगे कि दिल्ली सल्तनत का ब्रेकअप के टाइम में हमने तो देखा था दो एम्पायर इंपॉर्टेंट, विजयनगर किंगडम और बहमनी सल्तनत, बट इसके अलावा भी और भी जो छोटे-छोटे हिस्से थे जैसे बंगाल, गुजरात, मेवाड़, मालवा, इन सबों ने भी अपने आप को दिल्ली सल्तनत से अलग कर लिया था।
हाँ, ये इनको हम लोग उतनी तवज्जो नहीं देते हैं विजयनगर और बहमनी के बराबर। क्यों? क्योंकि इनका टेरिटोरियल एक्सपेंशन इतना ज़्यादा नहीं था जितना बहमनी और विजयनगर का था, लेकिन इनके भी इम्पोर्टेंस को नकारा नहीं जा सकता। ठीक है, इनके भी इम्पोर्टेंस को हम नकार नहीं सकते हैं। तो इस वजह से हम लोग आज जो पढ़ेंगे वो इन किंगडम्स के बारे में, ये जो छोटे-छोटे किंगडम्स बने हैं कहाँ से, दिल्ली सल्तनत से अलग होकर, दिल्ली सल्तनत के ब्रेकअप के बाद, इन किंगडम्स के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। जिसमें सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में, बंगाल की History. बंगाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। हर समय बंगाल एक तरह से देखा जाए तो सत्ता की धुरी रही है। जब आप मॉडर्न इंडिया में भी आओगे तो जो ब्रिटिश सल्तनत है या ब्रिटिश काल है, वहां भी उनकी भी स्टार्टिंग बंगाल से ही हुई है। और आप जब देखोगे क्या, मोहम्मद गौरी भी जब आता है तो वो अपने एक व्यक्ति, अपने कमांडर मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन बख्तियार को कहाँ भेजता है, बख्तियार खिलजी को बंगाल ही भेजता है। ठीक है, तो कुल मिला जुला कर बंगाल एक अच्छा खासा इम्पोर्टेंस रखता है और मॉडर्न इंडिया में तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखता है बंगाल। ठीक है, तो इस बंगाल के बारे में पहले हम लोग पढ़ते हैं कि बंगाल का History क्या है। ठीक है, उससे पहले बंगाल क्या था, तो हमें पता है कि बंगाल में पालाज थे। बंगाल में कौन थे? पालाज थे। हमने जब ट्रेपेटाइट स्ट्रगल पढ़ा है तो क्या गुजारा प्रतिहारा गुजरात में पढ़ा है, राष्ट्रकूटा कहाँ पर, महाराष्ट्र में पढ़ा वाले एरिया डेक्कन में पढ़ा है, और पाला बंगाल वाले एरिया में पढ़ा है। और ये बंगाल आज का बंगाल मत समझिए, इस बंगाल को आज के वेस्ट बंगाल से बिल्कुल मत समझिए। ये बंगाल का मतलब है आज का अगर देखा जाए तो मॉडर्न इंडिया के हिसाब से वेस्ट बंगाल प्लस बांग्लादेश, कौन, Bangladesh plus half of Bihar and Jharkhand, और थोड़ा बहुत हिस्सा उड़ीसा का भी। इतना बड़ा बंगाल था। ठीक है, वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश, आज बांग्लादेश जो अपने आप में कंट्री है पूरी, वो उस कंट्री से बड़ा हिस्सा बंगाल प्रोविंस हुआ करता था।
आज इस बंगाल के इतने टुकड़े हो चुके हैं, खास करके बंगाल एक नए देश के रूप में दिख रहा है और उसका बहुत छोटा सा हिस्सा वेस्ट बंगाल ही आज हमारे पास बचा हुआ है। जैसे पंजाब, पंजाब जो आज आप देखते हो, इंडिया के पास जो पंजाब है, सिर्फ उस पंजाब को मत देखिए, उससे बड़ा पंजाब का हिस्सा पंजाब प्रांत कहाँ जा चुका है? पाकिस्तान में जा चुका है डिवीजन के बाद 1947 के। खैर वो सब हम लोग पढ़ेंगे मॉडर्न इंडिया में। तो आज के टाइम में अगर मैं आपको एंशियंट इंडिया या Medieval India में या 1947 से पहले के इंडिया में अगर मैं पंजाब और बंगाल की बात करूं तो पंजाब का मतलब इतना बड़ा एरिया, सॉरी बंगाल का मतलब इतना बड़ा एरिया की बात हो रही है। पंजाब का मतलब जो पंजाब प्रांत, पूरा का पूरा पंजाब प्रांत जो पाकिस्तान में और आज का इंडिया में पंजाब और हरियाणा, इसी पंजाब से हरियाणा भी बना हुआ है। तो ये पंजाब हरियाणा इतना बड़ा एरिया मिलाकर उस वक्त का पंजाब प्रोविंस हुआ करता था। तो एंशियंट में तो खैर पंजाब का नाम नहीं है, सिंध का नाम है, लेकिन मिडवल History में जब पंजाब आएगा या सिंध आएगा, मॉडर्न इंडिया में पंजाब आएगा तो इतने की बात होगी, बंगाल आएगा तो इतने की बात होगी। इस चीज को एक बार दिमाग में बैठा कर रखिएगा, ठीक है, क्योंकि बांग्लादेश का अस्तित्व तो 1971 में है, 1971 के बाद बांग्लादेश है, उससे पहले बांग्लादेश क्या था? ईस्ट ईस्ट पाकिस्तान हुआ करता था। तो ये हिस्सा तो 1947 के बाद अस्तित्व में आया ना, उससे पहले तो ये क्या था? पूरा का पूरा वेस्ट बंगाल था, और इधर वाला सिंध और ये पूरा हिस्सा मिलाकर क्या था? पंजाब हुआ करता था, ठीक है। तो खैर, तो यहाँ पर आपको इसका बताने का सिर्फ और सिर्फ इतना पर्पस था कि अगर मैं बंगाल बोलूं तो कितने बड़े एरिए को आपको समझना है, अगर मैं पंजाब बोलूं तो कितने बड़े एरिए को आपको समझना है, ठीक है। इसी तरह से जब कश्मीर बोला जाएगा तो कश्मीर भी एक बहुत बड़े एरिए को आपको मानकर चलना है, ठीक है ना। और ज्योग्राफी में आपको मैं बता रखा हूं कि L L O C, line of control क्या है, तो उस पूरे लद्दाख को, जम्मू कश्मीर को और कुछ हिस्सा जो पाकिस्तान के पास गया उस सबको मिलाकर कश्मीर माना जाएगा। तो आज ये डिवाइडेड हिस्से हैं, लेकिन पहले ये क्या थे? एक में हुआ करते थे। समझ में आ रही बात?
ठीक, तो कहानी पूरी ये हमें ये समझनी है कि दिल्ली सल्तनत से पहले अगर देखा जाए तो क्या था, वही पाला प्रतिहारा, सॉरी गुजारा प्रतिहारा, पाला एंड राष्ट्रकूटा, उनके बाद आए राजपूत, और राजपूत को हराकर आ गए कौन, ये अरे दिल्ली सल्तनत की शुरुआत हो गई, यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक आ गया, जिसको हम लोग कहते हैं इस्लामाइज्ड टर्क्स के रूप में देखते हैं। और कुतुबुद्दीन ऐबक के आने के बाद यहाँ पर शुरुआत होती है दिल्ली सल्तनत की, यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक से, मोहम्मद, मोहम्मद गौरी के बाद कुतुबुद्दीन ऐबक, और उसके बाद इल्तुतमिश, और इल्तुतमिश के बाद तो पूरा का पूरा दिल्ली ही कैपिटल रहती है। और इस तरह से देखते हैं दिल्ली सल्तनत की शुरुआत मानी जाती है। उस दिल्ली सल्तनत में एक राज, एक सुल्तान आता है अलाउद्दीन खिलजी, जो दिल्ली सल्तनत को बहुत बड़े एरिया में एक्सपेंड कर लेता है, यानी कि गुजरात, बंगाल और साउथ इंडिया में देवगिरी तक के पूरे एम्पायर को अपने अंडर में कंट्रोल कर लेता है। बट इस खलजी सल्तनत के बाद जब तुगल सल्तनत आती है तो उनका एक राजा होता है मोहम्मद बिन तुगलक। उस मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर यह दिल्ली सल्तनत वीक हो जाती है। उस वीकनेस की वजह से बहुत से जो उनके गवर्नर्स होते हैं, जो उनके फ्यूडल लॉर्ड्स होते हैं, जो उनके आमीर्स होते हैं, जो उनके नोबेल्स होते हैं, सबका मतलब एक ही है, गवर्नर, फ्यूडल लॉर्ड्स, नोबेल्स, आमीर्स, जो कह लीजिए या कमांडर भी कह लीजिए। तो वो क्या करते हैं, जब देखते हैं कि सेंट्रल पावर यानी कि सुल्तान जब वीक है तो वो अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लेते हैं। तो स-, विजयनगर का हमने देखा कि हरिहर एंड बुक्का इंडिपेंडेंट करके विजयनगर की स्थापना करते हैं। यहाँ पर डेक्कन के जो नोबेल्स होते हैं वो सब मिलकर एक, एक को अपना नेता चुनते हैं और वहां से वो अपने आप को अलग कर लेते हैं। इस्माइल मुख और उसके बाद जफर खां, जिसको बहमन शाह के रूप में हम देखते हैं, और इनकी कहानी आगे बढ़ती है। अंत में आकर ये भी पांच पार्ट में टूट जाता है, बाद में तीन पार्ट्स में रह जाते हैं। लेकिन इनके अलावा भी और भी जो अलग-अलग गवर्नर्स होते हैं, जो दिल्ली सल्तनत के अंडर के गवर्नर्स होते हैं, वो भी अपने आप को क्या करते हैं, दिल्ली सल्तनत से अलग कर लेते हैं, यानी कि इंडिपेंडेंट कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, इंडिपेंडेंट कर लेते हैं। और इस इंडिपेंडेंट वाले में कौन आते हैं, बंगाल, गुजरात, मेवाड़, मालवा, ये सब आते हैं। अब <coughs> सॉरी, हाँ, यहाँ पर एक चीज और समझिएगा, कई बार आपको ऐसा मिलेगा कि बंगाल का कुछ हिस्सा कंट्रोल में है, कुछ हिस्सा नहीं भी है, कुछ हिस्सा मालवा का है, कुछ हिस्सा नहीं है। तो होता ये था कि जब बैटल होते थे या वॉर होता था तो डिफीट के बाद कुछ हिस्से तक कंट्रोल हो जाता था, कुछ हिस्से तक कंट्रोल नहीं हो पाता था। तो क्या होता था, उसके बदले ट्रिब्यूट वगैरह दिया जाता था। तो वो चीजें रहेंगी, लेकिन अभी आपको इतना समझना है कि दिल्ली सल्तनत इन सब के ऊपर डायरेक्टली या इनडायरेक्टली कंट्रोल बना रखा है। और जैसे ही वीक हुआ दिल्ली सल्तनत, वैसे ही ये सब के सब अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लेते हैं। और इन्हीं के बारे में आज हमें पढ़ना है कि ये कैसे दिल्ली सल्तनत के अंडर गए और फिर कैसे ये इंडिपेंडेंट हुए, और इंडिपेंडेंट होने के बाद कैसे इनकी History चली। कि पहले जैसे मान लीजिए बंगाल, तो बंगाल में क्या था पहले, कैसे ये दिल्ली सल्तनत के अंडर में आया, फिर कैसे ये दिल्ली सल्तनत से आउट हुआ, और फिर इसकी History चली, और अंत में कैसे फिर इसको मुगल्स ने अपने कंट्रोल में लिया। तो मुगल वाला हिस्सा मुगल में पढ़ेंगे, यहाँ सिर्फ ये जानेंगे कि कौन सा मुगल सल्तनत सुल्तान ने इसको अपने कंट्रोल में ले लिया। तो इतनी बातें हमें यहाँ पर जाननी है आज के क्लास में। समझ में आया आज का क्लास का लॉजिक क्या होने वाला है? ठीक है, चलिए, तो अभी तक जो मैंने आपको जो समझाने की कोशिश की, मुझे लगता है कि आप समझ गए कि यहाँ पर हम इन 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 राज्यों के बारे में, बंगाल, गुजरात, मेवाड़, मालवा, कश्मीर, इन सबों के बारे में क्यों पढ़ेंगे, इनके पढ़ने के पीछे मकसद क्या है, और इन और उससे हमारा आगे का क्या पर्पज सॉल्व होने वाला है। ठीक है, तो यहाँ तक अगर आप समझ गए तो फिर क्लास को कंटिन्यू करते हैं आगे। ठीक है, अब मैं इसको रब कर दूं, यहाँ नोट करने लायक तो कुछ था नहीं, बस समझने लायक बातें थी। ठीक है।